Hello दोस्तों, स्वागत है आप सबको एसपी ट्यूब यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज की वीडियो में हम ये बात करने वाले हैं कि Ration Card में ई केवाईसी कैसे करेंगे। अगर आपका ई केवाईसी नहीं हुआ है और आपका नाम कटने वाला है तो आप अपने Ration Card में आप अपने ई केवाईसी को कैसे कर सकते हैं और आधार सीडिंग को कैसे एक्टिवेट कर सकते हैं। तो चलिए आज की वीडियो में यही बात करने वाले हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं लाइव आपको करके दिखाऊंगा कि आप अपने मोबाइल फोन के माध्यम से घर बैठे ही अपने Ration Card में ई केवाईसी कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और Ration Card में केवाईसी करते हैं।
तो दोस्तों सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन या लैपटॉप में किसी भी ब्राउज़र को ओपन कर लेना है और यहाँ पे आपको सर्च बॉक्स में टाइप कर देना है ration card e K Y C status, ठीक है। और यहाँ पे आपको सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही सर्च पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि check e K Y C status ration card, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों आपको इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर लेना है, ठीक है। दोस्तों इस वेबसाइट का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, वहाँ से जाके आप डायरेक्ट लिंक पे क्लिक करके इस पेज पे आप लॉगिन होके आप अपना e K Y C status check कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए check e K Y C status और यहाँ पे दोस्तों आपसे राशन नंबर पूछा जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको अपना राशन नंबर भर देना है। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए मैं राशन नंबर भर दिया हूँ और यहाँ पे चेक स्टेटस पे क्लिक करूँगा। दोस्तों यहाँ पे चेक स्टेटस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कि your card is active और ई के वाई सी डन दिखा रहा है, ठीक है। मतलब हमारा ई के वाई सी कंप्लीट है, ठीक है। तो दोस्तों ऐसे ही हमारे पास एक दूसरा राशन नंबर है, उसका चेक करेंगे कि ई के वाई सी हुआ है या नहीं हुआ है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि मैंने दूसरा राशन नंबर डाल दिया है और यहाँ पे मैं चेक स्टेटस पे क्लिक करूँगा। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे देख सकते हैं your card is active, मतलब हमारा कार्ड एक्टिव है। और यहाँ पे देखिए e K Y C not done, मतलब हमारा Ration Card एक्टिवेट है बट उसका के वाई सी नहीं हुआ है। तो उसका के वाई सी करने के लिए हम क्या करेंगे, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे click here to e K Y C का ऑप्शन दिया हुआ है, ठीक है। तो दोस्तों इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है ई के वाई सी, ठीक है, इस पर क्लिक करेंगे। दोस्तों यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं link Aadhaar with ration card activate and deactivate, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ई के वाई सी के लिए यहाँ पे आपका राशन नंबर यहाँ से पूछा जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको राशन नंबर भर देना है। राशन नंबर भरने के बाद यहाँ पे आपको सर्च पे क्लिक करना है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपका नाम आ चुका है, फादर्स नेम आ चुका है, आधार नंबर आ चुका है, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आधार लिंकिंग स्टेटस यहाँ पे दिखा दिया गया है, ठीक है। रिक्वेस्ट मतलब ये आपका अभी ई के वाई सी नहीं हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों आपसे पूछा जा रहा है कि link Aadhaar and mobile number से आप करना चाहते हैं या सीड मोबाइल नंबर ओनली, मतलब आप किस माध्यम से अपना ई के वाई सी करना चाहते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों मैं लिंक आधार एंड मोबाइल से करना चाहता हूँ, तो यहाँ पे क्लिक करूँगा।
तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपसे आपका आधार नंबर पूछा जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर भर देना है, ठीक है। आधार नंबर भरने के बाद यहाँ पे I agree पे क्लिक करेंगे, चेकबॉक्स लगा देंगे और सेंड ओ टी पी पे क्लिक करना है। सेंड ओ टी पी पे क्लिक करेंगे तो आपके registered Aadhaar number mobile number पे एक ओ टी पी जाएगा, उस ओ टी पी को भर के सबमिट पे क्लिक कर देना है, ठीक है। दोस्तों जैसे ही सेंड ओ टी पी पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि O T P send on your Aadhaar link mobile number, मतलब आपके आधार में जो फ़ोन नंबर लिंक है उस पर एक ओ टी पी सेंड कर दिया गया है, उस ओ टी पी को यहाँ पे आपको भर देना है। दोस्तों जैसे ही सबमिट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपका आधार का डिटेल्स यहाँ पे आ चुका है, नाम, डेट ऑफ बर्थ वगैरह दिखा दिया है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको वेरीफाई एंड सबमिट पे आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। यहाँ पे आपको वेरीफाई एंड सबमिट पे क्लिक करना है। तो दोस्तों जैसे ही सबमिट पे क्लिक कर देंगे आपका ई के वाई सी सक्सेसफुल हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे आप दोस्तों फिर से यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं कि आपका ई के वाई सी डन हुआ है या नहीं हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे आइए मैं आपको फिर से एक बार चेक करके दिखा दे रहा हूँ, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जैसे ही मैंने Ration Card नंबर डाला और चेक स्टेटस पे क्लिक किया तो ये देखिए हमारा your card is active हो चुका है और ई के वाई सी भी डन हो चुका है, ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आप सबको बहुत ही पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा ताकि वो भी अपने Ration Card की ई के वाई सी कर सके। दोस्तों हमें दीजिए इजाजत, मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।